हेलो अब्रीवन मैं स्वारब दूए मैगनेट बेंस इंदी वेडियम पर आपका स्वागत करता हूँ उमीद करता हूँ बहुत बढ़ी होंगे और आज अपना एक नया चाप्टर स्टार्ट होने वाला है पार्थ 11 जिसका नाम है प्रिष्टिय चेत्रफल और आयतन इस प्रैक्टिकल लाइफ से रिलेटेट चीजे आती हैं उस तरह के क्वेस्टन दिये होते हैं और उसको हमें सॉल्व करना होता है मतलब उन क्वेस्टन को हम कहीं ना कहीं फील कर पाते हैं है ना जैसे दिया है कि भाई पानी पी रहे हो एक गिलास है आपके पास उसका रेडि जो है आपका 10th क्लास में भी है और ये चाप्टर बहुत जादे मार्क्स का आता है मतलब कुल मिला के मैं बताओं तो 8 से 10 नंबर तक का ये चाप्टर देखने को मिल जाता है 9th में भी और 10th में भी तीसरी बात यह है कि अगर आपने 9th क्लास में इसका बढ़ियां से इसको जबर्जस्त तरीके से हम दोनों मेहनत करके अगर क्लियर किये मतलब मेरी इधर से भी मेहनत होगी हमारी पूरी टीम की तरफ से मेहनत होगी और सबसे ज़्यादा जो जरूरी काम है वो आपकी तरफ से मेहनत का काम है तो अगर वो मेहनत की गई आपकी तरफ से तो भा बिल्कुल एक भी class miss नहीं करनी है तो start करने से पहले एक चोटी और जरूरी बात कर लेते हैं उसके बाद हम देखने वाले हैं कि कौन-कौन से important topics हैं इसका क्या mind map बनाना है क्या strategy होगी हमारी इस chapter को complete करने की वो सारी बाते अभी हम कर रहे होंगे तो जैसा कि आपको पता है magnet brains provide करता है high quality education with fully organized complete course and daily practice problems के साथ और वहीं English medium students को मिलती हैं KG to 12th सारी classes और Hindi medium students को मिलती है 6 to 12th सारी classes ये सारी classes आपको बिल्कुल free of cost provide की जाती मतलब इनको देख सकते हैं आप YouTube चैनल पर बिल्कुल free of cost में इनके लिए आपको किसी भी प्रकार का कोई pad subscription वगेरा नहीं करना पड़ता है जरूरत पड़ती है फिर से वहीं बता रहा हो मेहनत की और मेहनत आपकी तरफ से पूरी पूरी चाहिए आप जबरजस तयारी करने के लिए एक कम और करेंगे आप ग्रैप करेंगे e-notes और e-books जिसका लिंक नीचे description box में दिया गया है इसके साथ ही मैं बता देना चाहता हूँ आपको कि हम यहाँ पर UP board, Bihar board, MP board, Delhi board और राजस्थान board इन सभी boards की तयारी करवाते हैं और इसके साथ ही अगर आप English Medium के student हैं तो आपके लिए एक अलगसा channel है जिसका राम है Magnet Brains उस पर आप subscribe अपने आपको कर सकते हैं उस channel पर सारे बैतरीन टीचर्स के माध्यम से आपको सारे course deliver की जाते हैं KG to 12 तो इनको देखकर अपनी जबर्जस तयारी कर सकते हैं आईए देखते हैं क्या कुछ खास बात होने वाली प्रिष्ट्री सेतरफल और आयतन में अभी तक आपने ज़्यादा deal जो किया है 8th class तक वो 2D figures का किया है जिसमें दो विमाय होती है जैसे कि आयत हो गया, वर्ग हो गया, यह सारी चीजे त्रिवुज हो गया यहाँ पर हम 3D figures की बात करेंगे, जैसे हम बात कर रहे होंगे संकु की, बेलन की, बेलन तो आपने किया होगा सायथ, है ना, बेलन तो आपने किया है संकु की बात होगी, यह बेलन है, है ना, यह जो ऐसा होता है, टेंट के जैसा, यह संकु है जिसको हम कौन भी बोलते हैं, कौन भी बोलते हैं, गोले की बात होगी, गोला मतलब ऐसा नहीं, यह तो सरकल है, जो बॉल से क्रिकेट खेलते हो ना, वो वाला गोला है ना, हम उसको गोला बोलते हैं, आप बॉल बोलते हो, हम लोग गोला बोलते हैं, मैं भी बॉल बोलता हू लेकिन अब वो नहीं है, बाल्टी जैसे आकार का weог topic था, बाल्टी जैसे आकार का, उल्टी बाल्टी मैंने बना दियाओ कोई बात नहीं, उल्टी बाल्टी या एसे समझ सकते हो, कि एक तलवार लो बाहु बली वाली और यहां से इसकी मुंडी उड़ा दो ऐसे तो यह फिगर आपको मिल जाएगा लेकिन इसको फ्रस्टम बोलते थे हिंदी में मुझे नहीं पता क्या बोलते हैं इसको फ्रस्टम बोलते थे लेकिन अब यह टॉपिक से डिलिटेड है है न अगर मैं इसकी क्रीम मैं खा गया क्रीम आपको नहीं दिख रही होगी है ना तो बस आपको यह पार्ट देखना है क्रीम बना दूंगा तो कुछ और बन जाएगा वह यह संकु है यह क्या है यह संकु है तो अभी अब आइस क्रीम खाने जाना तो बोल देना कि चौकलेट संकु देड़ो है ना तो आपको ऐसे भगा देगा कुछ नहीं देगा तो इसको बोलते हो height है जो इसका radius है ये इसकी त्रिज्या होती है और ये इसकी height होती है उचाई इनके बीच में अगर 90 ans का code बनता है तो इसको हम लंब वृत्तिय बोलते हैं वो बेलंग भी हो सकता है वो संकु भी हो सकता है तो लंब वृत्तिय का मतलब यही है है ना आपको 9th में 10th में जो भी इस chapter से related जो भी problems करनी है उन सब में लंब वृत्तिय ही होगा ऐसा तेणा मेडा संकु हमें नहीं पढ़ने को मिलेगा क्योंकि इसकी height देखो ऐसे तेणी मेडी हो रही है तो ये नहीं पढ़ना पढ़ेगा तेणा मेडा वृत्तिय बोलते हैं आरी बात समझ में तो इससे ज्यादा टेंसन नहीं लेना है चाहे लंब वृत्तिय लिखा हो चाहे ना लिखा हो उसका मतलब ही है कि लंब वृत्तिय क्योंकि लंब वृत्तिय के हलावा ये सब चीजे नहीं पढ़ाई जाती है मैट्स में बेलन का मतलब ऐसा बेलन ऐसा बेलन बिल्कुल नहीं होगा डांस करता हुआ शंकू का मतलब ऐसा या ऐसा संकू, ऐसा संकू बिल्कुल नहीं होगा, है ना, जोकर वाली टोपी ऐसी तो आती है, तो वो वाली टोपी नहीं, बिल्कुल ये वाली टोपी आएगी, है ना, तो ये सारी चीज़े हम लंब भृतिये संकू में पढ़ेंगे, बात करते हैं, प् सर्फेस आपको दिख रहा है तो ये सबी सर्फेस छहतर जाएगा और अगर बस मैं इसके सर्फेस की बाद करता हूं इसके प्रिष्ट की बाद करता हूं तो वह आता है प्रिष्टिय चेत्रफल में प्रिष्टिय चेत्रफल भी दो प्रकार की होते हैं एक होता है लेटरल है ना पार्सव और एक होता है कुल प्रिष्टिय चेत्रफल की अगर मैं बात करता हूँ तो जैसे इसी फिगर की मैं बात करूँ तो इसमें कुल मिला के छे फ्रिष्ट है हैं कितने प्रिष्ट हैं छे एक दो और चार किनारे वाले एक दो और एक दो कुल मिला के छे तो अगर आप कुल कुल प्रिष्ट की बात करेंगे कुल प्रिष्ट की बात करेंगे तो इसको हम कुल प्रिष्टिय चेत्रफल बोलेंगे अगर आप पार्सव पार्सव प्रिष्टिय चेत्रफल की बात करेंगे पार्सव ऐसे लिखते हैं जिसको हम लेटरल भी बोलते हैं क्या बोलते हैं आपने देखा कि दो तरह के प्रिष्टी चेत्रफल भी हैं एक कुल प्रिष्टी चेत्रफल है और एक पार्स प्रिष्टी चेत्रफल है जिस कमरे में आप मुझे बैठ के देख रहे हो इसमें अगर नीचे का ग्राउंड का और छट का छोड़ दो तो बची क्या चार दिवा तो यह हो गया lateral मतलब की पार्स अगर कुल प्रिष्टिय चेत्रफल की मैं बात करता हूँ तो चार दिवारों के साथ साथ उपर वाला और नीचे वाला भी आ जाएगा यह बात क्लियर है तो यह हम प्रिष्टिय चेत्रफल में दिख रहे होंगे और लंब भृत्य संकु का प आइसक्रीम आ जाएगी उसकी बात करो तो वह आयतन हो गया कुल मिलाकर एक बात दिमाग में आजी बिठालो कि छेत्रफल की बात होगी तो साइड साइड उपर उपर की बात होगी अगर वाल्यूम की मतलब की आयतन की बात होगी तो अंदर की क्वांटिटी की बात होगी बस बात कतम, ठीक है, बाहर गूमोगे, बाहर गूमोगे तो 6 पल, अंदर जाओगे तो आयतन, इतना याद रखना, बस इतना याद रखना, ये बात हो जाएगी अपने लंब वृत्तिय संकु में, संकु में कुछ चीजे में ने बता भी दिया कि इसको हम radius r बोलते हैं, इसक हम पाठ परिचय कर रहे हैं, एक आपको introduction दे रहा हूँ कि क्या-क्या चीजे इस chapter में हमें देखने को मिल रही होंगी, तो संकु के बारे में आपने थोड़ा बहुत समझ लिया होगा, इसके बाद हम बात करेंगे गोला, गोले का गोले तथा अर्ध गोले का प्रिष्टिय छेत रफल, यह गोला हो गया, है ना, बॉल, बॉल, अब बॉल जो है, बॉल आपने देखा, क्रिकेट तो सारे लोग खेलते होंगे, और जो नहीं भी खेलता होगा, क्योंकि कुछ बहने भी हमें देख रही है, वो उसमें अच्छे है, आजकल तो लड़कियां भी चल रहा है, तो हर जगह पर, हर जगह पर आगे रहो हमेशा, है ना, तो जो बॉल होता है क्रिकेट का, देखा तो होगा ही, है ना, जो नहीं भी खेलता है, देखा तो होगा ही, जो बॉल होता है क्रिकेट का, एक देखे, ओ ग्रीन कलर का कपड़ा चड़ा होता है, अगर मै है उसका शहत्रफल है तो और अगल्स करें गोले में घर में पड़ी का टोरी देखना काटोरी बिल्कुल अर्द गोले जैसा नहीं है लेकिन वील कर सकते हो तरह से मान सकते हो थोड़ा बहुत अर्द गोला एक्शुन एक्चुल में ऐसा होता है लेकिन कटोरी यहाँ पे दबी होती है ना तो मान सकते हो कटोरी एक तरह से आप अपने माइन में इमेजिनेशन कर सकते हो अगर मैं कटोरी में पानी पूछू कितना आ जाएगा तो इस केस में आप क्या निकालोगे आयतन अगर मैं पूछू कि कटोरी को पॉलिस करना है है ना उसका कलर मुझे और बदलना है पॉलिस करना है पॉलिस क्या करोगे पॉलिस करोगे आप उसके सर्फेस पे मतलब वहाँ पर बात होगी छेतरफल की जब प्रिष्ट के उपर सर्फेस के उपर रहोगे तब छेत्रफल और जैसे ही अंदर जाओगे तो आयतन अगर जिस रूम में आप बैठे हो उसमें मैं पूछू कि हवा कितनी भरी है तो आयतन और मैं पूछू कि भाई दिवार पे पेंट करना है तो क्या ऐसे हवा में रूम के इधर उधर थो लिना पेंट करोगे पेंट कहां करते हैं दिवार के उपर मतलब जैसे सर्फेस पर जाओगे तो छेत्रफल अंदर की बात होगी जगे की बात होगी तो आयतन यह बात अपने दिवार में फिक्स कर लेना है ठीक है जैसे हमने मतलब की दो आकरितिया देखी एक तो संकू हो गया और एक गोला हो गया गोले का भाई अर्दगोला हो गया संकू और गोला मतलब कुल मिला कर आपको दो figure के बारे में 9th class में पढ़ना है कौन-कौन सा एक तो संग जो आप लोगों का फेवरेट है आइस क्रीम तो खाते ही खाते रहते हो है ना बताना कौन से flavor का आइस क्रीम पसंद है आपको comment box में है ना मैं भी बहुत खाता हूँ और दूसरा क्या है अपना ये गोला और अर्फ गोला ये तीन आकृतिया एक दो तीन इन तीन आकृतियों के बारे में सब कुछ करने के बारे में हैं जानना इस चैप्टर के बारे में इसके साथ ही ये सब कुछ करने के बाद आप concept समझ जाएंगे NCRT के उधारण करेंगे एक, दो, तीन, तीन प्रसनावली है प्रसनावली 11.1, 11.2 और 11.3 NCRT से ये सारी की सारी प्रसनावली आपको मैं करा रहा हूँगा इसके साथ ही प्रसनावली 11.4 भी है मतलब चार प्रसनावली है टोटल दो प्रसनावली में हम पढ़ रहा हूँगे इन दोनों के प्रिष्टिय चेत्रफल के बारे में और दो प्रसनावली में हम इन दोनों के आयतन के बारे में पढ़ रहा हूँगे उधारण जितने भी हैं वो सब करेंगे ये सब कुछ करने के बाद यहां तक करने के बाद NCRT को हम बहुत अच्छे से cover कर रहे होंगे सारे concept हम सीख चुके होंगे उसके बाद मैं आपको MCQs मतलब की बहुवी कलपी प्रस्ण कराऊंगा most important question जो आपके previous year में जितने भी questions आ रखे हैं आपके exam में पूछे जाते हैं या जो भी ऐसे प्रस्ण जो NCRT में वानलो नहीं है फिर भी आपको जानना जरूरी है आपके exam में पूछते रहते हैं उस प्रकार के questions हो सब कुछ आपको most important questions में कराया जाएगा और सबसे आखिरी में complete chapter revision में हम पूरा chapter हर एक chapter मतलब जितने भी topics हैं उनसे related important questions सब कुछ एक ही class में देख रहे होंगे complete chapter revision में तो ये सब कुछ करने के बाद बहुत ही बहतरीन तरीके से आपका ये chapter ये topic पूरा का पूरा complete हो जाएगा मतलब की प्रिष्टी छेत्रफल और आयतन का तो I hope कि ये समझ चुके होंगे कि क्या क्या चीजे पढ़नी है और थोड़ा बहुत आइडिया भी लग गया होगा थोड़ी बहुत excitement भी होगी कि सर पहला topic जल्दी से पढ़ाओ क्योंकि मज़ा आएगा इस chapter बहुत मज़ा आएगा है ना बहुत ही दमदार chapter है बस imagination अपनी क्यूब बन जाना चाहिए शंग को बोलूं आइस क्रीम आ जाने चाहिए है ना लेने मत पहुत जाना तो ये सारी चीजे हम करेंगे बड़े मज़दार तरीके से अगली क्लास में तब तक के लिए एक छोटी और जरूवी बात और आपको बता देता हूं वीडियो को लाइ बिहार बोर्ड यूपी एंपी और राजस्थान बोर्ड ये सभी बोर्स की क्लासिस कवर करते और इसकी अलामा वेदिक मैस क्रास कोर्स और इस पोकन इंगलिस की बी क्लासिज अवेलिबल है आप हमें सोचल मीडिया नेटर्स पर भी फॉलो करना बिलकुल नहीं बूलेंग कर दिए जहाई।